दोस्तों, दुनिया में टैलेंट की कमी नहीं है। समय समय पर विलक्षण प्रतिभा के धनी लोगों के बारे में हम सुनते रहते हैं। ऐसी ही एक प्रतिभा की धनी हिमाचल प्रदेश की बेटी काशवी है, जिसे गूगल गर्ल के नाम से भी जाना जाता है। दरअसल मामला यह है कि हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट ने एक विशेष मामले में पालमपुर की कक्षा तीन की छात्रा काशवी को आठवीं में बैठने की परमिशन दे दी है। मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद रफ़ीक और न्यायमूर्ति ज्योत्सना रेवाल दुआ की खंडपीठ ने काशवी के पिता संतोष कुमार की ओर से दायर की याचिका पर यह आदेश पारित किया। कोर्ट ने यह आदेश दिया कि यदि काशवी स्कूल में कक्षा आठ में छात्रा के रूप में अस्थायी प्रवेश लेती है तो उसकी समग्र प्रगति की निगरानी संबंधित स्कूल अधिकारियों की ओर से नियमित आधार पर की जाएगी। काशवी की हर क्षेत्र में प्रगति के बारे में रिपोर्ट भी कोर्ट में दाखिल करने का निर्देश दिया है। मामले पर आगामी सुनवाई 28 अप्रैल को होगी। याचिका में दिए गए तथ्यों के आधार पर काशवी का जन्म 12 मार्च सन 2014 को हुआ है। वर्तमान में वह rainbow public senior secondary school Palampur में तीसरी कक्षा में पढ़ रही है। काशवी एक असाधारण और बौद्धिक रूप से बेहतर बच्ची है। उसे गूगल गर्ल भी कहा जाता है। काशवी को तीन साल की उम्र से ही भारतीय राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और पड़ोसी देशों की राजधानी, सौरमंडल और राष्ट्रीय ध्वज, महत्वपूर्ण दिनों, भारत के राष्ट्रीय उद्यानों, हिमाचल प्रदेश के जिलों, भारत के सबसे बड़े और सबसे लंबे बीते समय की घटनाओं का भी ज्ञान है। काशवी के पिता ने 16 अक्टूबर सन 2021 को जोनल अस्पताल धर्मशाला में उसका आईक्यू टेस्ट कराया था, जिसमें उसका आईक्यू एक सौ चौवन आंका गया। उसकी जांच करने वाले डॉक्टर ने कहा कि वह असाधारण, बौद्धिक रूप से बहुत श्रेष्ठ व प्रतिभाशाली बच्ची है। इसके बाद काशवी के पिता ने राज्य के शिक्षा विभाग हिमाचल के पदाधिकारियों को पत्र भेजकर उसे कक्षा आठ में दाखिला लेने और परीक्षा में बैठने की अनुमति देने का अनुरोध किया। जब प्रतिवादियों की ओर से इस मामले में कुछ नहीं किया गया तो उन्होंने याचिका दायर कर प्रतिवादियों को निर्देश देने की मांग की। कोर्ट ने याचिका के रिकॉर्ड का अवलोकन करने पर पाया कि काशवी बौद्धिक रूप से श्रेष्ठ बच्ची हो सकती है। इस प्रकार तीसरी कक्षा में पढ़ने वाली पालमपुर की गूगल गर्ल काशवी को आठवीं कक्षा में बैठने की अनुमति प्राप्त हुई।